ringworm दाद। दाद अंगूठी की आकार की तरह गोलाकार होता है, जिसमें खुजली होती रहती है। दाद अधिकतर उन बच्चों को होता है जो टी.बी. के प्रकृति के होते हैं या जो शारीरिक रूप से कमजोर होते हैं। यह रोग अधितर एक से दूसरे में फैलने वाला रोग है। यह रोग एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में तब फैलता है जब कोई व्यक्ति इस रोग से ग्रस्त व्यक्ति की चीजों जैसे तौलिया, कपड़े व क्रिम आदि का इस्तेमाल करता है। दाद धातुगत रोग है जो शरीर के अंदर धातुदोष के कारण उत्पन्न होता है। अत इस रोग को ठीक करने के लिए मलहम के अपेक्षा सेवन करने वाले औषधि का प्रयोग करना अधिक बेहतर होता है। औषधियों के सेवन करने से दाद के जीवाणु को विकास के लिए उचित वातावरण नहीं मिलता है, जिससे वह अपने आप मर जाते हैं और रोग ठीक हो जाता है। क्षण इस रोग में त्वचा पर गोल पपड़ीदार लाल चकत्ते हो जाते हैं, जिसके बीच में सामान्य साफ त्वचा होती है। दाद छोटे लाल चकत्ते से शुरू होकर धीरे-धीरे वह बड़े घेरे में बदल जाते हैं। इसमें खुजली होती है और पपड़ियां उतरती रहती है। ringworm दाद शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है, लेकिन यह अधिकतर गर्म व नर्म भागों पर होता है, जैसे कांख, जांघ, पेट के निचले भाग, छाती एवं पैरों आदि। दाद का homoeopathic इलाज। बैसिलिनम दाद से पीड़ित रोगी को बैसिलिनम औषधि की 30 शक्ति पहले एक सप्ताह तक सेवन करना चाहिए। इसके बाद इस औषधि की 200 शक्ति का प्रयोग सप्ताह में एक बार 4 सप्ताह तक करना चाहिए और फिर महीने में एक बार इस औषधि की 1 अम मात्रा का प्रयोग 5 से 6 महीने तक करना चाहिए। इस तरह औषधि का प्रयोग करने से दाद ठीक होने के साथ सिर में रूसी समाप्त हो जाती हैं एवं बाल झड़ने बंद हो जाते हैं। 2 सल्फर अगर दाद के साथ पेट की गड़बड़ी के लक्षण दिखाई दें, खट्टी डकारें आए, पेट में गैसे, एसिडिटी बन रहा हो, उबकाई आती हो, भूख न लगता हो, रात को बेचैनी हो और सिर गर्म व पैर ठंडा हो तो ऐसे लक्षणों में रोगी को सल्फर औषधि की 30 शक्ति का सेवन करना हितकारी होता है। 3 सीपिया ऐसे दांत जो जल्दी ठीक न हो उसे ठीक करने के लिए सीपिया औषधि की 30 शक्ति का सेवन करना चाहिए।
इसके साथ ही सिर के बाल को कटवाकर सीपिया औषधि की वन युक्स मात्रा को पानी में या ग्लिसरीन में डालकर दाद वाले स्थान पर लगाना भी चाहिए। कैलकेरिया कार्ब, यदि कोई व्यक्ति मोटा थुलथुला हो, शरीर में जगह जगह ग्रंथियां हो, हाथ पैर पसीजते हो और उसके शरीर का प्रकृति लक्षण कैलकेरिया के समान हो तो उसे कैलकेरिया कार्ब औषधि की तीस शक्ति का सेवन सुबह शाम पाँच से आठ दिनों तक करने से लाभ मिलता है। इस औषधि के सेवन से दांत के कीड़े को विकास के लिए उचित माहौल नहीं मिल पाने से अपने आप ही वह समाप्त हो जा। पाँच टेल्यूरियम सिक्स यक्स शरीर के किसी भी भाग पर दांत के लक्षण दिखाई देने पर यह औषधि उपयोगी है। अंगूठे के आकार का दाद, नाई के उस्तरे से उत्पन्न खुजली, हाथ पैरों में खुजली, त्वचा पर डंक मारने की तरह दर्द होना, पैरों से बदबूदार पसीना आना, आकौत एक्जिमा जो कान के पीछ या सिर के पीछे के निम्न भाग में होता है तथा और भी कई प्रकार के त्वचा के रोग जैसे गोलाकार एक्जिमा या दाद जैसे चकत्ते आदि। ध्यान रखने वाली बातें। दाद होने पर रोगी को अपना शरीर स्वच्छ व साफ रखना चाहिए और प्रतिदिन नहाना चाहिए। कपड़े को अच्छी तरह से साफ करके पहनना चाहिए। अधिक पसीना आने पर कपड़ा बदलते रहें। दाद से बचने के लिए दाद से पीड़ित रोगी की चीजों, कपड़े, बिस्तर या तौलिया आदि का उपयोग न करें। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें। अपनी और किसी भी विषय से संबंधित टिप्पणी बॉक्स में राय और कोई सुझाव, हम आपके सुझाव विषय को अगली वीडियो में शामिल करेंगे।